Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर हम बात कर रहे हैं हिंदी की वर्कशीट की सोलह। प्यारे बच्चों, आज हम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में प्रसिद्ध तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा नारा देने वाले महान क्रांतिकारी बोस जी के बारे में पढ़ेंगे। जैसा आपको पता ही है, इस पाठ के लेखक प्रसिद्ध कहानीकार स्वयं प्रकाश जी हैं। क्या आपको नहीं लगता कि नेताजी के बारे में बात हो उससे पहले स्वयं प्रकाश जी के बारे में जानना चाहिए? हिंदी समकालीन साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान रखने वाले साहित्यकार स्वयं प्रकाश जी का जन्म इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। उनका बचपन राजस्थान में बीता। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में पढ़ाई करके उन्होंने एक औद्योगिक प्रतिष्ठान में नौकरी भी करी। सेवानिवृत्ति के बाद वे भोपाल में रहते हैं और वसुधा पत्रिका के संपादन से जुड़े हैं। उनके तरह तेरह कहानी संग्रह प्रकाशित हैं। बिना प्रमुख हैं आएंगे अच्छे दिन, आदमी जात का आदमी, सूरज कब निकलेगा और संधान। बीच में विनय और ईंधन उनके चर्चित उपन्यास हैं। उन्हें पहला सम्मान बनमाली सम्मान, राजस्थान साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है। इनकी भाषा आम बोलचाल की खड़ी हिंदी है। इन्होंने तत्सम तद्भव में देशज शब्दों के साथ आगत शब्दों का भी प्रयोग करा है। हालदार साहब को अब कहानी। हर पंद्रहवें दिन कंपनी के काम के सिलसिले में उस कस्बे से गुजरना पड़ता था। कस्बा बड़ा नहीं था जिससे पक्के मकान कहा जा सके। वैसे कुछ ही मकान और जिसे बाजार कहा सके वैसा एक ही बाजार था। कस्बे में एक लड़कों का स्कूल था, एक लड़कियों का, एक सीमेंट का छोटा सा कारखाना, दो ओपन सिनेमा घर थे और दो नगर पालिकाएँ। नगर पालिका थी तो वह कुछ करती भी रहती थी। कभी कोई सड़क करा दी, पेशाब घर बनवा दिए, कबूतरों की छतरें बनवा दी, तो कभी कभी सम्मेलन करा दिया। इसी नगर पालिका के कुछ उत्साही बोर्ड या प्रशासनिक अधिकारी ने एक बार शहर के मुख्य बाजार के मुख्य चौराहे पर सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगवा दी, संगमरमर की। यह कहानी उसी प्रतिमा के बारे में है, बल्कि उसके भी एक छोटे से हिस्से के बारे में है। स्वयं प्रकाश जी की प्रमुख रचनाओं का नाम लिखें। तो भाई ये यहाँ से यहाँ तक। दूसरा, नेताजी ने कौन सा प्रसिद्ध नारा दिया था? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तीसरा, हालदार साहब को किस सिलसिले में उस कस्बे से गुजरना पड़ता था? कंपनी के काम के सिलसिले में। चौथा, गद्यांश के अनुसार नगर पालिका के क्या कार्य होते हैं? कभी कोई सड़क पक्की करवा दी तो कभी प्रतिमा लगवा दी। ये हो गया चौथे का उत्तर। नगर के चौराहे पर नेताजी की प्रतिमा किसने लगवाई थी? इसी नगर पालिका के कुछ लोगों ने लगवाई थी। तो ये हो गया पांचवा।
ठीक बेटा, तो ये आपकी वर्कशीट पूरी हो गई। ये गतिविधि है, आप स्वयं करिएगा। अनुच्छेद में आपने बातचीत के दौरान नेताजी के दिए एक नारे के बारे में जाना। इसी प्रकार उनके दिए गए अन्य नारों का बारे में पता लगाएं और उन्हें यहाँ लिखें। जिस प्रकार गद्यांश में एक नगर पालिका के बारे में वर्णन किया गया, इसी प्रकार आप भी अपने कस्बे का वर्णन करें। तो आप जहाँ भी रहते हैं बेटा, उसी के बारे में आप थोड़ा बहुत इसमें बता सकते हैं। ठीक है, और स्लोगन के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें बहुत सारे स्लोगन्स होते हैं जिसमें से आप कोई भी एक ले सकते हैं। जैसे वो कहते थे कि अन्याय सहना ही सबसे बड़ा अपराध है। एक मैं आपके लिए लिख भी देता हूँ, अन्याय सहना और गलत के साथ समझौता करना अपराध है। ठीक है, thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel and keep supporting us.